नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग geography very important MCQ RO ARO के पर्सपेक्टिव में आज इस वीडियो में देखेंगे। मेरा नाम है आर्यन सिंह, तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? ऑप्शंस 1981, 1986, 1995 और 2000। इसमें आप लोग ऑप्शन चुनिए। इसमें आंसर होगा 1986। तो भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में पारित हुआ। मैं यहाँ पे आपको एक और बात बता दूं कि first world conference on the environment, जिसे संयुक्त राष्ट्र के मानव मानवीय पर, पर्यावरण सम्मेलन में जो 1972 में Stockholm में हुआ था, इसमें भारत ने भी भाग लिया था और ये निश्चय किया गया था कि मानवीय पर्यावरण के संरक्षण और सुधार के लिए काम किया जाएगा और भारत में ये 1986 में अधिनियमित हुआ था। अच्छा, ये याद जरूर रख लेना कि United Nations conference on the environment, इसके हेडक्वार्टर Stockholm में है और Stockholm किसकी राजधानी है? स्वीडन की। और अगला world conference on the environment Stockholm में ही होगा, जो 2022 में होगा। और अगर यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो इसके हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसके इसका फाउंडेशन 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था और इस समय वर्तमान में इसके सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस हैं। तो ये सब भी याद कर लेना। और इस Environment कॉन्फ्रेंस को आप कॉप 26 से कंफ्यूज में मत रख लेना, जो अभी हाल ही में हुआ था ग्लासगो में, जो 31 अक्टूबर से 12 नवंबर तक चली थी, जिसमें भारत के तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र modi गए थे। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, भारत में लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक जमाव या भंडारण कहाँ पाया जाता है? ऑप्शंस हैं झारखंड, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर और Tamil Nadu. इसमें आंसर कीजिए। तो इसमें आंसर है Tamil Nadu, यानी ऑप्शन डी। तो भारत में सबसे बड़ा लिग्नाइट रिजर्व Tamil Nadu में Neyveli एक गांव है, वहाँ पर स्थित है। अगर लिग्नाइट कोयले की बात करें तो ये कोयले में 35% से अधिक कार्बन सामग्री पाई जाती है या कार्बन पाया जाता है और Neyveli में ही Lignite Corporation की स्थापना भी की गई है। अच्छा, आप एक चीज़ और याद कर लीजिएगा कि लिग्नाइट कोयले को ही भूरा कोयला भी कहा जाता है। और अब तक जो कोयले की प्राप्ति होती है, लगभग अंठानवे प्रतिशत कोयले की प्राप्ति गोंडवाना युग की चट्टानों से होती है, ये बात भी याद रखिए। तो ये पिक्चर देखिए, ये है N L C India limited जो Tamil Nadu में है, Neyveli में। अब अगला क्वेश्चन बताइए, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी, कहाँ पर की गई थी? ऑप्शन है Darjeeling, शिवसमुद्रम, मोहरा या Khopoli. The first hydroelectric power plant in India was established कहाँ पे किया गया था? Darjeeling, शिवसमुद्रम, मोहरा या खपोली? तो इसमें बताइए।
तो इसमें आंसर होगा Darjeeling, यानी ऑप्शन ए। भारत में सबसे पहले बिजली की आपूर्ति अठारह में Darjeeling में की गई थी और यहाँ पर ये जल विद्युत संयंत्र था। अठारह में Darjeeling के Sidpong में स्थापित किया गया था इसे। और दूसरे विद्युत जल विद्युत संयंत्र की बात करें तो ये Karnataka में स्थापित किया गया था, कावेरी नदी पर शिवसमुद्रम नामक स्थान पर 1902 में किया गया था। ये अंग्रेजों के समय हुआ था, तो इसे याद रखेंगे। यहाँ पे ये पिक्चर है, ये देखिए Sidpong Darjeeling में ये first hydroelectric power station है। एशिया का भी ये फर्स्ट ही था, अठारह में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। अब आइए अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित में से कौन सा फुट लूज उद्योग का एक उदाहरण है? ऑप्शंस हैं तेल शोधन, चीनी, software, aluminium. Which of the following is an example of footloose industry? Oil refinery, sugar, software या एल्यूमिनियम? तो इसका आंसर बताइए। तो पहले तो आपको ये टर्म जानने की ज़रूरत है कि ये Footloose industry क्या होती है। Footloose उद्योग ऐसे उद्योग को कहा जाता है जिनकी अवस्थिति पर कच्चे माल के स्रोत की दूरी, परिवहन लागत, बाजार और व्यापार, और जैसे कोई स्थान है जहाँ पे आ, बहुत ज़्यादा रेंटल प्रॉब्लम है, इसका असर नहीं होता, क्योंकि ये Footloose, Footloose का मतलब है कि जहाँ पे पैरों की ज़रूरत ना पड़े या लोगों के आने जाने की या किसी चीज़ की ज़रूरत ना पड़े। ये उद्योग ऐसे होते हैं जैसे बेकरी हो गया, हीरा उद्योग हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया। तो ये सब Footloose industry के उदाहरण है। तो इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सॉफ्टवेयर। तो ये याद रखिएगा। Footloose industry के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं कि ये देखिए हाईली स्किल्ड वर्कर्स की ज़रूरत होती है यहाँ पे, और स्मॉल लाइट कंपोनेंट्स की ज़रूरत होती है। क्लीन Environment जो सबसे अट्रैक्टिव चीज़ है वो है क्लीन Environment होता है। यहाँ पे आपको प्रदूषण नहीं होगा, आराम से आप काम कर सकते हैं। और भी सब यहाँ पर दिए हुए हैं। और ये सारी कंपनियाँ हैं जो Footloose industry के तहत आती हैं। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का कुआँ कहाँ खोदा गया था? ऑप्शन है डिगबोई, माकुम, नरकटिया या बॉम्बे। इसमें आंसर बताइए। इसमें आंसर होगा डिगबोई। तो ऑप्शन ए इसमें सही होगा। भारत में एशिया का प्रथम खनिज तेल का कुआँ असम के तिनसुकिया जिले में स्थित है, डिगबोई, यहाँ खोदा गया था। ये 1901 में एशिया की पहली रिफाइनरी की शुरुआत यहाँ पर की गई थी। तो ये याद रख लीजिएगा कि डिगबोई रिफाइनरी की स्थापना 1901 में असम ऑयल कंपनी लिमिटेड के द्वारा डिगबोई में ही की गई थी। और इसके बाद Indian oil corporation limited IOC ने इसे 1981 में असम ऑयल कंपनी लिमिटेड के रिफाइनरी और मार्केटिंग के प्रबंधन को अपने हाथ में ले लिया था। तो ये है Digboi, the birth place of the Indian oil industry.
अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित नदी परियोजनाओं में से कौन व्यास नदी के पोंग बाँध के जल का उपयोग करती है? ऑप्शंस हैं इंदिरा गांधी नहर परियोजना, पोचाम परियोजना, मयूराक्षी परियोजना, नागार्जुन सागर परियोजना। Which of the following river projects uses water from Pong dam of Beas river? तो इसमें आंसर बताइए। तो इसमें आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी नहर परियोजना। Option A is the right answer. Beas नदी के पांग बाँध से पोंग बाँध के जल का उपयोग सर्दियों के मौसम में इंदिरा गांधी नहर परियोजना में किया जाता है। यहाँ आपको एक बात और जाननी होगी कि हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के शिवालिक पहाड़ियों के आर्द्र भूमि पर व्या, व्यास नदी पर बाँध बनाकर एक जलाशय का निर्माण किया गया है, जिसे महाराणा प्रताप सागर और पोंग बाँध या पोंग जलाशय के नाम से जाना जाता है। जहाँ से ये निकल रहा है पोंग जलाशय के नाम से जाना जाता है। और ये बाँध 1975 में बनाया गया था। ये जलाशय एक प्रसिद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य भी है, जो भारत में घोषित 25 रामसर साइट में से एक है। ये सारी बातें आपको याद रखनी चाहिए। इसमें और ऑप्शंस के बाद बारे में बात करें तो पोचाम परियोजना, जिसे पोचम परियोजना कहते हैं, इसका नाम श्री राम सागर प्रोजेक्ट भी है और ये गोदावरी नदी पे है, जो तेलंगाना में स्थित है। इसके बाद मयूराक्षी परियोजना, जो झारखंड में मयूराक्षी रिवर पर बना हुआ है। और लास्ट है नागार्जुन सागर परियोजना, जो गुंटूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश में स्थित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। यहाँ पे आपको सूची एक और सूची दो का मिलान करना है। तो इसमें एक तरफ स्थान है और दूसरी तरफ संगम है नदियों के। ऑप्शन ए है रुद्रप्रयाग, नंदप्रयाग, कर्णप्रयाग और देवप्रयाग, और इधर है भागीरथी अलकनंदा का संगम, अलकनंदा और मंदाकिनी, अलकनंदा पिंडर और विष्णुगंगा और मंदाकिनी। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें लगाइए। तो रुद्रप्रयाग जो है ये अलकनंदा और मंदाकिनी का जहाँ मिलान होता है वहाँ पर है, यानी ए का दो हो जाएगा। और जो नंद प्रयाग है विष्णु गंगा और मंदाकिनी के संगम पर स्थित है। विष्णु गंगा को नंदाकिनी भी कहा जाता है, नंदाकिनी, यानी बी का चार हो जाएगा। और कर्णप्रयाग अलकनंदा और पिंडर के मिलान पर है, यानी सी का थ्री हो जाएगा। और देवप्रयाग अलकनंदा और भगीरथी के संगम पर है, यानी डी का एक हो जाएगा। अच्छा, जो देवप्रयाग है जो भगीरथी और अलकनंदा के संगम पे है, जो उत्तराखंड में है, इसी के बाद ये दोनों नदियाँ मिलकर गंगा नदी बनाती हैं, तो ये याद रख लेना। और मंदाकिनी नदी जो है नंदा देवी पर्वत से निकलती है। उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित विष्णुप्रयाग अलकनंदा और धौली गंगा नदी के संगम पर स्थित है।
इस पिक्चर में आप बहुत अच्छे समझ पाएंगे। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, पहले तो ऊपर जो लिखे हुए हैं यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से कि ये जो रेड कलर है ये भगीरथी नदी है और इधर से ये मंदाकिनी है, ब्लू में अलकनंदा है, ऊपर धौली गंगा, फिर नंदाकिनी जिसे विष्णु गंगा भी कहा जाता है, और ये पिंडर गंगा। तो भगीरथी और ये अलकनंदा के संगम पर यहाँ पर देवप्रयाग है, फिर मंदाकिनी और अलकनंदा के संगम पर रुद्रप्रयाग है, और पिंडर गंगा और अलकनंदा के संगम पे कर्णप्रयाग है, और नंदाकिनी जिसे विष्णु गंगा भी कहते हैं ये अलकनंदा के संगम पर यहाँ पे नंद प्रयाग है, और धौली गंगा और अलकनंदा के संगम पे विष्णु प्रयाग है। इसका आप स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन सा तट कोच्चि बंदरगाह से संबंधित है? Which of the following coast is related to Kochi port? Malabar तट, कोंकण तट, कोरोमंडल तट, उत्तरी सरकार। इसमें पूछा गया है कि जो कोची बंदरगाह है ये इसके तट का क्या नाम रखा है, या ये इस तट को क्या कहा जाता है? मालाबार तट कहा जाता है, कोंकण तट, कोरोमंडल तट या उत्तरी सरकार। बताइए इसमें आंसर क्या होगा। देखिए पहले तो आपको ये समझना होगा कि कोची बंदरगाह है किस राज्य में। तो मैं बता दूं कि कोची बंदरगाह केरल राज्य में है। अब केरल राज्य के तट के तरफ किस क्या कहा जाता है, यहाँ पर ये मैप है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये जो केरल है मालाबार कोस्ट है, फिर केप कमोरिन, और इधर आंध्र प्रदेश के हाफ से लेके Tamil Nadu तक को कोरोमंडल कोस्ट कहते हैं। फिर ऊपर जो है उत्तरी सरकार आ जाता है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा मालाबार कोस्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मालाबार तट। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है? ऑप्शंस हैं सियाचिन, बाल्टोरो, चोंगोलुंगमा या बैफो। आंसर बताइए इसमें। तो इसमें उत्तर हो जाएगा option A Siachen. Siachen glacier Himalaya की पूर्वी काराकोरम पर्वतमाला में भारत पाकिस्तान नियंत्रण रेखा के पास स्थित है। ये एक हिमानी मतलब ग्लेशियर है। ये काराकोरम की अन्य सभी हिमानियों में से सबसे बड़ा है, यानी सभी ग्लेशियरों में से सबसे बड़ा है। और अगर ध्रुवीय क्षेत्रों को छोड़ दिया जाए, क्योंकि ध्रुव पे सबसे ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, अगर वहाँ की क्षेत्रों को छोड़ दिया जाए तो ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है। और सियाचिन ग्लेशियर लेह जिले में आता है। अब यहाँ पर देखिए लिस्ट है जो सबसे बड़े बड़े हैं ग्लेशियर। इसमें अंटार्कटिका और अलास्का को छोड़ दीजिए क्योंकि ये ध्रुवों के पास आते हैं। फिर उसके बाद आता है तजाकिस्तान का फेडचेंको ग्लेशियर, ये भी लगभग काराकोरम में ही आता है। फिर आ जाता है भारत का सियाचिन ग्लेशियर। फिर इसके बाद सियाचिन के बाद बायफो ग्लेशियर जो पाकिस्तान में है, और फिर बर्गन ग्लेशियर। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा देश हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शंस हैं ऑस्ट्रेलिया, वेनेजुएला, रूस या बोत्सवाना।
बताइए इसमें आंसर क्या होगा? इसमें सही आंसर है ऑप्शन सी, रूस। विश्व में हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश रूस है, ये आप याद रखिएगा। इसके बाद बोत्सवाना और फिर कांगो देश है। भारत में मध्य प्रदेश की, भारत में अगर देखा जाए तो भारत में मध्य प्रदेश में हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायमंड्स एज इन्वेस्टमेंट्स में top five country produce diamonds में रसिया, बोत्सवाना, फिर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, फिर ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ये सब देश हैं। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कुरियर सेवा से प्रतिस्पर्धा के लिए भारतीय डाक विभाग ने द्रुत डाक सेवा का आरंभ कब किया? When did the Indian Postal Department start the speed postal service to compete with the courier service? Option है 1988, 87, 89, 86। इसमें आप आंसर बताइए। तो इसको 1986 में प्रारंभ किया गया था, तो इसमें आंसर ऑप्शन डी सही है। भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ 1880 में हुआ था, ये याद कर लीजिएगा। फिर भारत में डाक विभाग की स्थापना अठारह सौ चौवन में हुई थी। भारत में गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के काल में डाक टिकट शुरू किया गया था। ये सारे पॉइंट आप याद रखेंगे कि 1986 में द्रुत डाक सेवा यानी स्पीड पोस्टल सर्विस शुरू की गई थी और भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ 1880 में हुआ था। भारत में डाक विभाग स्थापना अठारह सौ चौवन में हुई थी और गवर्नर लॉर्ड डलहौजी के काल में डाक टिकट शुरू किया गया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 1818 में पहला सूती कारखाना निम्न क्षेत्र में शुरू किया गया था। किस क्षेत्र में शुरू किया गया था ये आपको बताना है। पश्चिम बंगाल के फोर्ट ग्लॉस्टर में, महाराष्ट्र के मुंबई में, गुजरात के अहमदाबाद में या उत्तर प्रदेश के कानपुर में। इसमें आप आंसर बताइए। तो इसमें आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल के फोर्ट ग्लॉस्टर में। तो इसमें ऑप्शन ए सही है। 1818 में भारत में आधुनिक ढंग का पहला सूती वस्त्र कारखाना, जो फर्स्ट वस्त्र कारखाना था, वो पश्चिम बंगाल राज्य में कोलकाता के पास एक है जगह जिसका नाम है फोर्ट ग्लॉस्टर, वहाँ पे स्थापित किया गया था। और ये बाद में असफल भी हो गया था क्योंकि यहाँ पर जो सूती वस्त्र का काम था वो ढंग से नहीं हो पाया था। फिर बाद में अंग्रेज़ों ने अठारह सौ चौवन में पहला सफल सूती कारखाना जो है, एक भारतीय थे जिनका नाम था कावसजी डाबर, इनके द्वारा मुंबई में खोला गया था। लेकिन इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस जगह पे शुरू किया गया था, तो फोर्ट ग्लॉस्टर सही होगा। अगर सफलतापूर्वक पूछता तो मुंबई सही आंसर होता। तो इसमें आंसर ऑप्शन ए सही है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है the first cotton mill in India was established in 1880 at Fort Gloster near Kolkata but was a commercial failure. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? ऑप्शन ए अनाईमुड़ी, डोडाबेट्टा, महेंद्रगिरी या धूपगढ़। इसमें बताइए आंसर क्या होगा।
तो इसमें आंसर होगा ऑप्शन ए अनाईमुड़ी। अनाईमुड़ी जो है अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित है और इसकी ऊंचाई लगभग छब्बीस सौ छियानवे मीटर है। तो इसमें आंसर ऑप्शन ए सही है। यहाँ पर देखिए ऊंचाइयों के हिसाब से लिस्ट लगी हुई है। अनाईमुड़ी छब्बीस सौ पंचानवे या छियानवे मीटर जो सबसे ऊंची है दक्षिण भारत में। फिर उसके बाद मन्नामलाई है जो छब्बीस सौ उनसठ है और यहाँ पर चौथे नंबर पे डोडा बेटा है जो छब्बीस सौ सैंतीस मीटर ऊंची है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित ऊनी वस्त्र उत्पादक केंद्रों में से कौन जर्मनी से संबंधित है? ऑप्शन है सेंट पीटर्सबर्ग, वपरताल, ब्रेडफोर्ड या प्रेटो। आंसर बताइए इसमें। इसमें सही आंसर होगा वपरताल। जर्मनी के वपरताल विश्व के प्रमुख ऊनी वस्त्र उत्पादक केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है। तो इसमें ऑप्शन बी सही है। रूस में स्थित सेंट पीटर्सबर्ग जो है, जो सेंट पीटर्सबर्ग लिखा है, ये लौह अयस्क उद्योग है, लौह अयस्क उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। और ब्रेडफोर्ड इंग्लैंड में है और प्रेटो इटली में है। इस मैप में आप देख सकते हैं यह है जर्मनी और जर्मनी के यहाँ पर ये वपरटाल है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन लिखा है, निम्न नदियों में से कौन सर्वाधिक प्रदूषित है? ऑप्शंस हैं गोमती नदी, पेरियार नदी, दामोदर नदी या महानदी। इसमें आंसर बताइए क्या होगा। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन सी दामोदर नदी। दामोदर नदी सर्वाधिक प्रदूषित नदी है। दामोदर नदी घाटी को जैविक रेगिस्तान की भी संज्ञा दी गई है क्योंकि यहाँ पर आ, मछली या कोई भी जीव जो जलीय जीव होते हैं वो मर जाते हैं, वो ज़िंदा नहीं रह पाते क्योंकि इतनी ज़्यादा प्रदूषित है। यह नदी झारखंड के पठार से निकलकर कोलकाता के पास जो हुगली नदी है वहाँ पे विलीन हो जाती है। दामोदर नदी पर 1948 में अमेरिकी अमेरिका के टेनेसी नदी घाटी परियोजना के तर्ज पर दामोदर घाटी परियोजना बनाई गई थी। ये याद करिएगा, अमेरिका की टेनेसी नदी घाटी परियोजना के तर्ज पर बनाई गई थी दामोदर घाटी परियोजना। तो यहाँ पर ये मैप में देख सकते हैं, ये झारखंड से निकल रही है, ये है दामोदर नदी और ये हुगली में जाके यहाँ पे मिल जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, निम्न देशों में से कौन 2012 में हेरिकेन सैंडी से प्रभावित हुआ था? Which of the following countries was affected by hurricane Sandy in 2012? Options हैं मैक्सिको, कोलंबिया, यूएसए या ब्राज़ील। इसमें आंसर बताइए क्या होगा। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन सी यूएसए। 2012 में आया था हेरिकेन सैंडी तूफान, जो सर्वाधिक प्रभावित जिसे किया था वो था संयुक्त राज्य अमेरिका। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में से एक है जो सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है हरिकेन। ये विनाशकारी तूफान होते हैं और ये अटलांटिक बेसिन में अगर बात करें तो ये हर वर्ष लगभग 12 हरिकेन आते हैं वहाँ पे। तो ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हेरिकेन सैंडी आया था और ये यहाँ पर डाटा लिखा है कि लगभग 233 लोग मारे गए थे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अब ये क्वेश्चन तो आप पहले अगर जो क्वेश्चन पढ़े, सही से पढ़े होंगे तो इसका आंसर दे देंगे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? ऑप्शन है अलकनंदा, भागीरथी, मंदाकिनी या गंगा। इसका आंसर बताइए, ये तो गलती नहीं होनी चाहिए। तो इसका सही आंसर है Alaknanda. Option A is the right answer. Badrinath का प्रसिद्ध मंदिर आपको पता ही है, उत्तराखंड राज्य में अलकनंदा के बाएं तट पर स्थित है। यह मंदिर किसका मंदिर है ये, ये आप जानते हैं? ये विष्णु, भगवान विष्णु जी का मंदिर है। बद्रीनाथ मंदिर चार धाम तीर्थ, तीर्थ स्थलों में से एक भी है और इस तीर्थ स्थल को धरती का बैकुंठ भी कहा जाता है। ये है बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से कौन भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत नहीं पाया जाता है? ऑप्शंस है कांगो, एथोपिया, गैबोन या जायरे। इस क्वेश्चन को आप समझिए कि जो भूमध्य रेखीय जलवायु होती है, जो जीरो डिग्री लैटिट्यूड होता है, उसके उस पर कौन सा देश नहीं होता, नहीं पाया जाता? कांगो, इथोपिया, गैबोन या जायरे। अफ्रीका के मैप में आप याद करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी एथोपिया। इथोपिया जो है भूमध्य रेखीय, भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत नहीं आता, और जबकि दो तीनों कांगो, गैबोन और जायरे ये तीनों ही भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत आते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, देखिए ये है अफ्रीका का मैप और यहाँ पर ये तीनों लाइन से लगे हुए हैं, देखेंगे ये है गैबोन, फिर उसके बाद ये है रिपब्लिक ऑफ कांगो और ये है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो जिसे जायरे कहा जाता था। और बात करेंगे इथोपिया की तो ये ऊपर हो जाता है, ये ज़ीरो डिग्री से तीस डिग्री के बीच में आता है। यहाँ पे है इथोपिया। और इथोपिया जो है हॉर्न ऑफ अफ्रीका का एक देश है। अब ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्या है? हॉर्न मीन्स समझते ही होंगे कि सिंग या सूंड को कहते हैं। और ये देखिए ये जो आकार बना हुआ है ना, यहाँ पर जो देश हैं इनमें जो भी जितने भी देश आते हैं उसका एक भाग है इथोपिया। अभी मैं बताता हूँ कि कितने देश आते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। तो यहाँ पर आप देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका में एक तो इरिट्रिया आता है, फिर इथोपिया आता है, सोमालिया आता है, और ये छोटा सा देश है जिबूती आता है और मोगादिशु आता है। ये याद कर लीजिएगा। और वापस इनके और ऑप्शंस के बाद बात करें तो कांगो जो है, कांगो की राजधानी क्या है? कांगो की राजधानी है किंशासा। इसके बाद इथोपिया, इथोपिया की राजधानी क्या है? अदीस अबाबा, ये याद कर लीजिएगा। और इसके इस समय प्रेसिडेंट हैं शाहले जावदे। और अगला ऑप्शन है गैबोन, गैबोन की राजधानी है लिबरविले, ये आप याद रखिएगा। और फिर है रिपब्लिक ऑफ कांगो जिसे जायरे कहा जाता है, इसकी राजधानी है ब्रेजाविले। तो ये सब आप याद रखिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन है, निम्न राज्यों में से कौन सा पवन ऊर्जा के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है? ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और राजस्थान। तो इसमें बताइए आंसर क्या होगा। तो इसमें सही आंसर है Gujarat is the right answer. तो ऑप्शन ए सही है। वैसे तो भारत में सर्वाधिक पवन ऊर्जा का उत्पादन करने वाला राज्य Tamil Nadu है, लेकिन ऑप्शन में दिया नहीं है, तो हम लोग दूसरे स्थान पर जाएंगे जो गुजरात है। तो Gujarat is the right answer. अब पवन ऊर्जा किसे कहते हैं? जो बहती हवा से उत्पन्न की जाती है जिस ऊर्जा को, उसे पवन ऊर्जा कहते हैं और इसे रिन्यूएबल एनर्जी भी कहा जाता है। और भारत का स्थान विश्व में पवन ऊर्जा के उत्पादन में पांचवा है, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए ये लिस्ट है, Tamil Nadu टॉप पे है, फिर उसके बाद गुजरात है, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटका, राजस्थान, इसी प्रकार से हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, फ्रांस और स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला पर्वत कौन है? अपनाइंस, आल्पस, जूरा या पेरिनीज। अब इसमें आप आंसर बताइए इसमें क्या होगा। फ्रांस और स्पेन के बीच में जो सीमा बनाती है उस पर्वत का नाम बताना है आपको। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन डी पेरिनीज। पेरिनीज जो पर्वत है वो फ्रांस और स्पेन के बीच की सीमा बनाती है। पेरिनीज पर्वत इबीरिया प्रायद्वीप को यूरोप महाद्वीप के अन्य भागों से अलग करता है और इसी पर मतलब पेरिनीज पर्वत पे एक देश है अंडोरा, ये स्थित है। तो ये आप याद रखिएगा कि अंडोरा देश जो है पेरिनीज पर्वत पर स्थित है। यहाँ पर मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। देखिए इस मैप में आपको ध्यान से समझ में आएगा, ऊपर ये है फ्रांस और ये है स्पेन और बीच में जो सीमा बना रही है ये है पेरिनीज पर्वत और इसी पर्वत पर अंडोरा देश है। और आप याद रखेंगे कि अटलांटिक ओशियन की तरफ फ्रांस और स्पेन के तरफ बे ऑफ बिस्के है और नीचे मेडिटरेनियन सी है। और इसके और ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो एपेनियन माउंटेन है ये आपको इटली में मिलेगा, रोम के पास, और ये एकदम, अ, जिसे कहते हैं दक्षिण से उत्तर की ओर गया हुआ है अपेनिन माउंटेन। और आल्प्स पर्वत की बात करें तो ये स्विट्ज़रलैंड आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये आल्प्स पर्वत फैला हुआ है। और स्विट्ज़रलैंड की राजधानी तो आपको पता ही होगी कि बर्न है। और स्विट्ज़रलैंड के ही उत्तर पूर्व में जूरा, जो लास्ट ऑप्शन है, जूरा पर्वत स्थित है। ये मैंने यहाँ सर्कल किया हुआ है, ये देखिए यहाँ पर है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश आर्कटिक वृत्त के दक्षिण में पाया जाता है? ऑप्शंस है फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे या Sweden. Which of the following countries is found to the south of Arctic circle?
इसमें आंसर बताइए, इसमें क्या होगा? तो इसमें आंसर बताइए, इसमें सही आंसर है option B Iceland. Iceland is the right answer. Arctic Arctic वृत्त के दक्षिण में आइसलैंड पाया जाता है। आर्कटिक वृत्त पहले तो आप समझिए, जो आर्कटिक सर्कल है ये कौन सा है? ये 66 डिग्री 30 मिनट उत्तर स्थित वृत्त है जो आर्कटिक वृत्त के नाम से जाना जाता है। ये आर्कटिक महासागर कनाडा, ग्रीनलैंड, रूस, यूएसए, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड से होकर गुजरती है और कनाडा के ग्रेट बियर झील से भी होकर गुजरती है। ये याद रखिएगा, एक झील है कनाडा का जो ग्रेट बियर झील है, यहाँ से भी आर्कटिक सर्कल होकर गुजरती है। अब आप सोच रहे होंगे कि यूएसए से कैसे गुजरती है, यूएसए तो इतना नीचे है। तो यूएसए का एक भाग आपको पता है अलास्का है, ये भी आर्कटिक सर्कल में आता है। मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। देखिए ये जो रेड लाइन मैंने खींच रखी है ये 66 डिग्री 30 मिनट पे है और यही है आर्कटिक सर्कल। अब आप यहाँ पर ध्यान से समझिए, मैं एक और मैप आपको सही से दिखाता हूँ, उस पर आपको ज़्यादा सही समझ में आएगा। अब यहाँ पर देखिए, कनाडा हो गया, ग्रीनलैंड हो गया, नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन हो गया, रसिया हो गया और ये यूएसए का अलास्का हो गया और कनाडा के ये जो है ग्रेट बियर झील ये है। और यहाँ पर आप देखेंगे नीचे तो ये है आइसलैंड और ये जस्ट आर्कटिक सर्कल के दक्षिण में स्थित है, इसलिए ये दक्षिण में स्थित है और यही सही आंसर है। अब आइसलैंड की बात बताऊँ तो आइसलैंड जो है अट्ठारहवां लार्जेस्ट आइसलैंड है विश्व का और यूरोप का सेकंड लार्जेस्ट है ग्रेट ब्रिटेन के बाद। आइसलैंड की राजधानी क्या है? आइसलैंड की राजधानी है रेकजोविक और यहाँ पर मुद्रा क्रोना चलती है, आइसलैंडिक क्रोना। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता, यानी किस देश से होकर नील नदी नहीं गुजरती? ऑप्शंस हैं चाड, इथोपिया, सूडान या युगांडा। अगर आपको अफ्रीका का मैप आपके दिमाग में होगा तो आप इसका आंसर सही दे देंगे। सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर है Chad. Option A is the right answer. Nile river जो है चाड से होकर नहीं गुजरती है, जबकि इथोपिया, सूडान, युगांडा से होकर जाती है। आपको मैं बता दूं कि री नील रिवर संसार की सबसे लंबी रिवर है, सबसे बड़ी नहीं, सबसे लंबी। अपवाह क्षेत्र के, अगर अपवाह तंत्र के बारे में समझेंगे तो अपवाह के हिसाब से सबसे बड़ा जो क्षेत्र घेरती है वो है अमेज़न नदी है, जो ब्राज़ील में बहती है, मतलब साउथ अफ्रीका, साउथ अमेरिका में। तो यहाँ पर आंसर है चाड। तो चाड के बारे में जान लेते हैं कि चाड की कैपिटल क्या है। चाड की कैपिटल है एनजामेना और यहाँ करेंसी फ्रैंक यूज़ होती है। और नाइल रिवर की बात करूँ तो नाइल रिवर जो है, जिस इसका उद्गम जो है अफ्रीका के विक्टोरिया झील से निकलती है ये, ठीक है। और ये दो नदियों का जिसे कहते हैं जल इसमें जाता है, एक नीली नील रिवर है और वाइट नाइल रिवर है। और इसमें और ऑप्शन के बारे में बात करें तो सूडान, सूडान की राजधानी आपको पता ही होगा खार्तूम है और इसके मुद्रा को पाउंड कहा जाता है, सूडानी पाउंड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पर आप देखिए, इस मैप में आप देख सकते हैं नाइल रिवर के अपवाह क्षेत्र के बारे में। यहाँ पर देखिए ये लेक विक्टोरिया है, यहाँ से एक नील नदी की धारा निकली हुई है जिसे वाइट नाइल कहते हैं। फिर उसके बाद इथोपिया के पास से एक निकली हुई है नीली नील रिवर जो लेक टाना से निकली हुई है। तो ये भी आप याद रखिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पेट्रोलियम परिष्करण का उत्पाद है? ऑप्शन है पेट्रोल, चारकोल, कोयला या एस्फॉल्ट। तो पेट्रोलियम परिष्करण का उत्पाद यानी बाई प्रोडक्ट एस्फॉल्ट है, इसमें ऑप्शन डी सही आंसर है। आपको पता ही है कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो क्रूड ऑयल होता है उसको अलग-अलग तापमान पे अलग-अलग चीज़ें प्राप्त होती हैं, जिसमें एस्फॉल्ट होता है, डामर, मोम, पैराफिन और चिकनाई वाले पदार्थ, तेल उत्पादित होते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूँ, इसमें आपको और आसानी से समझ में आएगा। इसमें आप देखेंगे कि एक बैरल है क्रूड ऑयल का, अब इसमें थ्री परसेंट एस्फॉल्ट निकलता है, चार परसेंट लिक्विफाइड पेट्रोलियम, दस परसेंट जेट फ्यूल और अनदर पदार्थ निकलते हैं अलग-अलग टेम्परेचर पे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डायग्राम और आसानी से आपको यहाँ पे समझ में आएगा। यहाँ पे अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग प्रोडक्ट निकल रहे हैं। अगर सबसे कूलेस्ट देखा जाए तो रिफाइनरी गैस, फिर गैसोलीन जिसे पेट्रोल कहते हैं, और फिर नीचे केरोसिन हो गया, डीजल ऑयल हो गया, फ्यूल ऑयल हो गया, सब निकलता है क्रूड ऑयल से, जिस प्रकार का टेम्परेचर दिया जाता है उस हिसाब से। क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ होता है, शुष्क बर्फ क्या होता है? ऑप्शन है वाष्प, बर्फ जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, जल रहित कैल्शियम क्लोराइड। इसमें आंसर बताइए, इसमें क्या होगा? इसमें आंसर है ऑप्शन, ऑप्शन सी, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। तो option C is the right answer. शुष्क बर्फ, बर्फ जो होता है वो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। इसका उपयोग खाद्य परीक्षण के लिए प्रशीतक के रूप में किया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं carbon dioxide, dry ice is solid carbon dioxide. ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, एक बायोगैस संयंत्र में निम्न में से कौन सी क्रिया होती है? Which of the following action is done in biogas plant? Option है किण्वन, अपचयन, हाइड्रोजनीकरण या बहुलकीकरण। आंसर बताइए इसमें क्या होगा?
तो इसमें राइट आंसर है, राइट आंसर है किण्वन यानी फर्मेंटेशन। तो इसमें ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एक बायोगैस संयंत्र में किण्वन की प्रक्रिया होती है। बायोगैस का उत्पादन एक जैव रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा किया जाता है। आपको पता ही है कि इसमें जैव अपशिष्ट पदार्थ डाले जाते हैं, वेस्टेज डाले जाते हैं, फिर एक रासायनिक प्रक्रिया की जाती है जो किण्वन के माध्यम से होती है और फिर एनर्जी बनाई जाती है। इसमें कुछ विशेष प्रकार के बैक्टीरिया जैविक कचरे की उपयोगिता में भाग लेते हैं और फिर बायोगैस में बदल देते हैं। और बायोगैस का मुख्य घटक क्या है आप ये जानते हैं? बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन है। और बायोगैस जो है इको फ्रेंडली भी होता है, ये भी याद रखिए। इस डायग्राम में आप बहुत अच्छे से समझेंगे कि ये देखिए यहाँ पे ये एनिमल्स हैं, इनके वेस्टेज डाले जा रहे हैं और यहाँ पर दोनों जो बॉक्स हैं यहाँ पे फर्मेंटेशन की क्रिया हो रही है और फिर एनर्जी बन रही है, एनर्जी रिलीज हो रही है, बायोगैस बन रहा है। इस क्वेश्चन के और ऑप्शंस के बारे में बात करें तो रिडक्शन, रिडक्शन क्या होता है? रिडक्शन यानी अपचयन। इसमें क्या होता है कि ये एक प्रकार की ना रासायनिक प्रक्रिया होती है। इसमें जो है परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्थाएं बदल जाती है। आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि नेगेटिव पॉजिटिव, ये एक इलेक्ट्रॉन जो है जाता है और फिर ऑक्सीडेशन होता है और ऊपर जो है रिडक्शन होता है। बी में रिडक्शन हुआ है और ए में ऑक्सीडेशन। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इधर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं। दोनों में प्रक्रिया बदल जाती है, प्रतिक्रिया बदल जाती है, ऑक्सीकरण की अवस्थाएं बदल जाती हैं। और इसके बाद हाइड्रोजनीकरण किसे कहते हैं? यहाँ पे एक उदाहरण है, आप देखिए। यहाँ पर इथेन है जिसे सी टू एच फोर कहते हैं, इसमें हाइड्रोजन मिलाया गया एच टू, फिर ये इथेन हो गया यानी सी टू एच सिक्स हो गया, और इसी को हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। इसमें हाइड्रोजनीकरण आणविक हाइड्रोजन और एक अन्य यौगिक के बीच में रासायनिक प्रतिक्रिया होती है। और आखिरी है पॉलीमराइजेशन। ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से बड़ी संख्या में मोनोमर अणु एक बहुलक बनाने के लिए साथ में प्रतिक्रिया करते हैं। मतलब एक अणु होता है जो यहाँ पर देख रहे होंगे मोनोमर ड्रॉपलेट है, ये बड़ी मात्रा में जाते हैं और झाग टाइप का बनाते हैं जल के अंदर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन सा गॉड पार्टिकल है? ऑप्शंस हैं न्यूट्रिनो, लेप्टॉन्स, हिग्स बोसॉन या मेमॉन्स या मेसॉन्स। आंसर बताइए इसमें क्या होगा। तो इसमें सही आंसर है Higgs boson. Option C is the right answer. Higgs boson एक मूल कण है, आपको पता ही है। इसकी प्रथम परिकल्पना 1964 में की गई थी और इसकी प्रायोगिक सत्यापन जो है 14 मार्च 2013 को किया गया था। ये याद रखिएगा कि 2013 को हिग्स बोसॉन कण की जो है प्रायोगिक सत्यापन किया गया था।
और हिग्स बोसोन के कण का नाम जो एक भौतिक विज्ञानी है पीटर हिग्स के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने 1964 में पांच और वैज्ञानिकों के साथ एक प्रैक्टिकल किया था, जिसमें ये कुछ कणों का द्रव्यमान क्यों होता है इसके बारे में जानने के लिए ये एक्सपेरिमेंट किया था, जिसमें हिग्स बोसोन कण के बारे में, जिसे गोल्ड पार्टिकल कहा जाता है, उसके बारे में पता चला। तो इसमें ये देख सकते हैं, ये एक्सपेरिमेंट है और यहाँ पे ये है हिग्स बोसोन कण। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मृग तृष्णा किसका उदाहरण है? What is an example of mirage? Options अपवर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकीर्णन या विवर्तन। इसमें आंसर बताइए इसमें क्या होगा। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन बी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन इज द राइट आंसर. मृग तृष्णा जिसे मिराज कहते हैं, ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के वजह से होता है, तो इसमें option B is the right answer. अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये पिक्चर देखिए। रेगिस्तान में अक्सर आप देखते होंगे, दूर पे, दूर देखने पे आपको ऐसा लगता होगा कि वहाँ पे जल का भंडार है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से हमारी आंखों को धोखा होता है और वहाँ पे विरल माध्यम बनता है, जिसके वजह से हमें आकाश की ही चीज़ ज़मीन पर एक कांच की तरह या फिर जल की तरह नज़र आती है, तो हमको लगता है कि वहाँ पे जल मौजूद है। ये कुछ इस तरीके से होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक आदमी खड़ा है और ऊपर जो है कूल एयर है तो वहाँ पे सघन है, फिर बीच में हॉट एयर आती है जो विरल है, तो हमारी आंखें जो है हॉट एयर के पास ही रिफ्लेक्ट हो जाती है और ऊपर की ही स्काई की ही लाइट को हम लोग देखते हैं, जिसकी वजह से हमारे अंदर एक मिराज उत-, आंखों को मिराज उत्पन्न होता है, जिससे हमें लगता है कि वहाँ पे जल मौजूद है। और एक इसका अच्छा उदाहरण डायमंड भी है। डायमंड में भी ऐसे ही होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जिसकी वजह से हीरा हमें ज़्यादा चमकता हुआ नज़र आता है। इसके और ऑप्शंस के बारे में बात करें तो रिफ्रैक्शन, जिसे अपवर्तन कहते हैं, ये आप जानते ही होंगे कि जैसे किसी जल में या दो माध्यम हैं, जैसे हवा हो गया और जल हो गया, अगर हम पेन को पानी में डुबाते हैं तो हल्का टेढ़ा नज़र आता है, इसे ही रिफ-, रिफ्रैक्शन कहते हैं। एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर तरंग की दिशा में थोड़ा सा पराव-, परिवर्तन आता है, उसी को हम लोग रिफ्रैक्शन कहते हैं। फिर स्कैटरिंग की बात करें, जिसे प्रकीर्णन कहते हैं, ये लाइट का देखिए आप यहाँ पर समझ सकते हैं, ये स्कैटर प्लॉट है। आप देखेंगे कि जो नीले कलर की लाइट है, जो बैगनी है, ये ज़्यादा स्कैटरिंग कर रही है येलो और रेड की अपेक्षा। इसका कारण ये है क्योंकि नीला कण, प्रकाश का नीला कण ज़्यादा विचलित होता है अपेक्षाकृत लाल के। फिर इसके बाद बात करते हैं डिफ्रैक्शन की, जिसे विवर्तन बोलते हैं। ये कई घटनाओं में आप देख सकते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि आपकी खिड़की में से अगर ज़रा सा होल होता है तो उसमें से सूरज की रोशनी डिफ्रैक्शन करके बहुत बड़ी मात्रा में ऐसे आती हुई नज़र आएगी और ज़्यादा फैलती हुई नज़र आएगी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, निम्न जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? ऑप्शंस हैं चेचू, लेप्चा, डफला या डाफर। इसमें आंसर बताइए इसमें क्या होगा। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन ए, चेचू। केरल राज्य में चेचू जनजाति पाई जाती है। ये आंध्र प्रदेश में भी निवास करती है। और अगर बात करें डाफर जनजाति की तो ये गुजरात में पाई जाती है। डफला जनजाति जो है अरुणाचल प्रदेश और असम यहाँ निवास करती है और लेप्चा जनजाति सिक्किम में निवास करती है। ये सारी आप याद कर लीजिएगा। मैं आपको एक अच्छा मैप दिखाता हूँ, इसमें लगभग सारे जनजातियों के बारे में दिया हुआ है राज्यवार। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे कि केरल में यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पे चेंचू नहीं लिखा है लेकिन केरल में पाई जाती है और सारी जगह की जनजातियों के बारे में इस मैप में लिखा हुआ है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारतीय हीरा संस्थान, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं न्यू दिल्ली, सूरत, मुंबई या Jaipur. Where is the Indian diamond institute located? ये बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है Surat. Surat is the right answer, यानी ये गुजरात में है। Option B Surat is the right answer. भारतीय हीरा संस्थान सूरत गुजरात में स्थापित किया गया है। इस संस्थान की स्थापना क्यों की गई है? रत्न और जेवरात के विनिर्माण के क्षेत्र में तकनीकी कौशल के लिए, मतलब टेक्निकल स्किल को डेवलप करने के लिए इस संस्थान का निर्माण किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इंडियन डायमंड इंस्टीट्यूट। तो ये थे मोस्ट mcq। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like, subscribe and comment. इसके बाद एक और mcq आएगी जो सारे क्वेश्चंस रहेंगे उसमें सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो, तो उसे भी आप ज़रूर देखिएगा। धन्यवाद।